मेरे नियू ब्लॉग में सुबा के करीब पांच बज रहे हैं और हम निकल चले हैं बैंगलोर से करीब 80 किलोमीटर दूर मंदारा गिरी हील के लिए सुबा सुबा निकलने का ये फाइदा है दोस्तों कि सिटी के जितने भी ट्रैफिक लाइट्स होते हैं वो सारे ओफ होते हैं तो बिना रुके हम निकल सकते हैं अपने शफर के लिए अभी हम बैंगलोर के एलेक्ट्रोनिक सिटी फेज वन में हैं और बाइक में पेट्रॉल काफी कम है तो सबसे पहले हमें पेट्रॉल पंप ढूंड़ना होगा यह पेट्रॉल पंप हमें मिल गया है तो आईए डलवाते हैं पेट्रॉल और निकलते हैं मंदारा गिरी हील के लिए तो भाई ने पेट्रॉल डाल दिया है और अब हमें जाना है मैसूर एक्सप्रेसवे फिर यह मैसूर एक्सप्रेसवे का टोल गेट है तो यहां भी हमें टोल कट्वाना होगा तो भाई साब को 20 रुपए देने के बाद अब हम आ चुके हैं मैसूर एक्सप्रेसवे पर और यहां से अभी करीब 40 किलो मिटर हमें स्ट्रेट जाना है अब ही हम यहां यूटूब शॉट्स पनाने के लिए रुके थे परकाले नेशनल हाइवेर वाले आ गए और उन्होंने बताया कि यह नो इस्टो पिंग जोन है तो हम यहां रुक नहीं सकते तो आईए मजे लेते हैं मैसूर एक्सप्रेसवे का अगले 30 किलो मिटर तर इतना धीरे चल दाया है नाम रखा एक्सप्रेस सर्वीस अलो इतना धीरे चल दाया नाम रखा एक्सप्रेस सर्वीस शूट कि भुप्र स्टासितить के लिए ही बाजना एब दो निए वोगाइ। का पुप्र दिए्ट मैं पुप्रू ना भी सेंग से उब दुप्रू आर्ट पूस आर्टापउस सब्साइब जो फोड़ को वाराई प्रेष्ट तर दोगे तर्फा चाहिए लेखो गाई उस्का चेड़ा के टेड़ा हो आई इस पुस्पाट्रक प्रेसे इतेड़ा हो चल लोह है विटेगा ना इस आला पहले सी जुगा हुआ है हम करीब 50 km चल चुके हैं और अब हम माइशूर एकस्पेस्वे से बाहर निकल रहे हैं बहुत तेज भूग लगी है जो चाय पीने का भी बहुत मूड हो रहा है तो कुछ दूर चलने के बाद अब हमें ये चोटा सा चाय दुकान मिल गया है पर चाय वाले भाहिया गाया है तो जब तक भाहिया चाय बना रहे हैं तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं कंड़ा में बोलू तो सब्सक्राइब माडी जल्दी माडी तो चाय पीने के बाद हम फिर से निकल चुके हैं पर भूख अभी भी लगी हुई है तो आगे देखते हैं कुछ खाने को मिलता है या नहीं करीब कीलो म्टर चलने के बाद और थैजयाएं व्यर्लर पर शर्ब無 क्स्राइब सादिक्राइब अज्माब पाइड मुएड पॉफस्पर के बाद पॉफस्ट के डोसा दुकान जिम्लाई तो आईये करते हैं भाहिया से कुछ बख्चो दिया दोसा के डोसा दोसा और ङतलडीत स्थिक्त दोसा के डोसा का डोसादी प्राइस जरेच़ दोसागä प्राइज प्राइज? हाँ 40 एकना प्राइज एको那êu का सान पृधा छाँ मसाला मसाला दोसा मसाला दोसा मतलबुअ मुणलो वड़ा मिला करना अगाइस का सान था वड़ा मिला, करत पंता만.... चलेवे तो दोता खाने के बाद हम फिर से निकल चुके हैं मंदार अगिरी हील के लिए और यहां से मात्र 20 किलोमेटर और है तो आईए चलते हैं आप देख सकते हैं गाइज बारिस जैसी मौसम हो रही है वो देखो गाइज वो एक छोटा सा मौंटेन है जो कोहरे से पूरी तरह ढखा हुआ है यहां से मंदार अगिरी हील की डिस्टेंस मात्र 2.2 किलोमेटर है तो और अब हम हाईवे से बाहर निकल देए हैं आप करता है अब लुक्त कि वाच इस अब यह पेड़ा इस भी इस घो एड़ा इस लिए कि आप यह थे वह अब हम आप आल्मोस्ट मंदारा गिरी हील पहुँच चुके हैं और वह हैं मंदारा गिरी हील हम पहुँच गये हैं मंदारागिरी हील और यह रहे पारकिंग वाले भीया तो फाइनली दोस्तो हम पहुँच गये हैं मंदारागिरी हील और यह है मंदारागिरी हील इसमें कुल 400 सीडिया है स्टाइ竊 को दिखें सेट लुचाध सकते है को तोपने को ऺड़े को टे हैट लुचकal जबोरी सकते है Dumas कर को एभान सकते है यूभान स कर दाए國 धन वीदिगे Ăं क助क कर कि अे लुचकरत है ो स्टाइश मेंे आएश्यलन इप्सक्राइ sentido अभी हम करीब 500 सीडिया चड़ चुके हैं और अभी 200 सीडिया चड़नी और बाकी है तो यह जो नजारा आप देख रहे हैं यह करीब 300 सीडिया चड़ने के बाद का है हमारे पैर की बैंड बजच चुकी है और अभी भी करीब 100 सीडिया चड़नी बाकी है फाइनली हम टॉप पे पहुँच गए हैं हालत बहुत बुरी है पर यह नजारा देखकर थोड़ा सुकून जरूर बिल रहा है यहां से हमें एक बहुत सुन्दर लेक दिख रहा है तो हम वहां भी जाएंगे पर पहले यहां एक जेन मंदिर है पहाड के उपर जो की 15th सेंचुरी की बनी हुई है यह है वो मंदिर दोस्तों और अभी यहां रिनोवेशन का काम चल रहा है I know you told your friend you're not okay And tell me what's wrong and why you never said you felt that way Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey As you fade away As you fade away As you fade away As you fade away मंदिर घुमने और थोड़ी देर ऊपर बैठने के बाद अभी हम पहुँच चुके हैं उस लेक के पास Yeah, I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me, well then baby I have a taste All the highs and the lows, no you'll never be the same I don't really wanna hurt you but I can't control the face After sitting on the lake, we are going to a famous temple here Peacock Temple यह है गाइस वो फेमस पीकॉक टेम्पल और क्यूंकि अंदर वीडियोग्राफी बैन है तो हम अंदर का वीडियो नहीं बना पाएंगे अब हम निकल रहे हैं अपने घर के लिए और क्योंकि हमारे 211 सब्सक्राइबर हो गए हैं तो एम करते हैं 35 लाइक्स की कर देना भाई लोग बाई गाई फिर मिलेंगे नहीं ब्लोग में